Hello everyone, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reshu's Vlogs में। फ्रेंड्स, आज का वीडियो कुछ हटके है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्राचीन टाइम से, मतलब पुराने टाइम से, और जो घर में हमारे बूढ़े बुजुर्ग बोलते हैं कि अच्छी संतान पाने के लिए गर्भवती महिला को कौन कौन से वो उपाय हैं जो करने चाहिए, जिससे क्या होता है कि मनचाही संतान उस गर्भवती महिला को मिलती है। जो मैंने भी कुछ टिप्स अपनाए हुए हैं। हाँ, ये बात तो है कि जो हम चाहते हैं हमें वैसे ही संतान मिलती है। तो वही मैं आज आपसे पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ। जैसे आप सब मेरी फैमिली है तो हर चीज़ शेयर करने का हक है मेरा। पहले जो महिलाएं थी वो इन उपायों को अपनाती थी, उनको मनचाही संतान प्राप्त होती थी। तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे 7 टिप्स बताने वाली हूँ जो अगर आप अपनी पूरी प्रेगनेंसी में फॉलो करते हैं इससे आपको मनचाही संतान मिलती है। सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए फ्रेंड्स कि आपको डेली भगवान की पूजा पाठ करनी चाहिए। प्रेगनेंसी है, प्रेगनेंसी में तो एक भी दिन गैप नहीं हो सकता, हम कंटिन्यू भगवान की पूजा पाठ कर सकते हैं। नॉर्मल टाइम में हमारा पीरियड टाइम आ जाता है, उस बीच हम भगवान की पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप पूरी प्रेगनेंसी भगवान की पूजा आराधना कर सकती हैं। आपकी जो भी विश है आप भगवान के सामने रखिए, जिस भगवान को भी आप मानते हो उनका व्रत रखिए। जैसे कि मैंने भी अपनी प्रेगनेंसी में संतोषी माता का व्रत किया और भी मैंने थर्सडे का भी व्रत किया है। तो क्या होता है इससे कि मन को शांति मिलती है, भगवान से हम जुड़े रहते हैं। आपको प्रेगनेंसी में भगवान की पूजा आराधना जो है वो कंटिन्यू रखनी चाहिए। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, जैसे मैं आपको और भी वीडियो में मैंने ये बात बताई है, आपको प्रेगनेंसी में उसी एटमॉस्फेयर में रहना चाहिए जहाँ का मतलब बिल्कुल शांति हो, जहाँ ज़्यादा लड़ाई झगड़े ना हो, चिल्लम चिल्ली ना हो, चिल्लाना वगैरह, शोर शराबा, ऐसा माहौल ना हो। ठीक है, जैसे आपके घर में है, ससुराल में हो, अगर आप वहाँ पे बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, कोई भी ऐसी परेशानियाँ हैं, मतलब कि माहौल शांत नहीं रहता है, तो आपको शांति वाले माहौल का चूज़ करना चाहिए। जहाँ पे आपको शांति मिलती हो, अच्छा लगता हो, वैसे ही माहौल में आपको रहना चाहिए। कुछ टाइम की बात होती है, अगर आप अपने मायके जाके रहती हैं, वहाँ पर अगर आपको अच्छा लगता है, आपकी बॉन्डिंग जिनसे बहुत अच्छी है उनके साथ रहेंगे, तो क्या होता है इसका सीधा इफेक्ट आपके गर्भ में बच्चे पर पड़ता है। अगर आपके आसपास बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े का माहौल रहता है, बहुत ज़्यादा अशांति है, शोर शराबा रहता है, गर्भ में बच्चे पर उसी तरीके का इफेक्ट पड़ता है। इसीलिए आपने पुराने शास्त्रों से भी सुना होगा कि गर्भवती महिला को शांति भरे माहौल में रहना चाहिए, अच्छे माहौल में रहना चाहिए।
इसके साथ ही क्या करना चाहिए कि आपको जैसे कि डरावनी सीरियल वगैरह नहीं देखने चाहिए जिनसे आप डर रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि गर्भ में बच्चा भी सहम जाता है, डर जाता है। तो ऐसे में आपको अच्छे अच्छे सीरियल देखने चाहिए, खुशी वाले देखने चाहिए, अच्छी अच्छी किताबें पढ़नी चाहिए जो आपको खुशी दें। आपकी फीलिंग और बच्चे की फीलिंग अटैच हो जाती है प्रेगनेंसी में, इसीलिए जैसा आप फील करती हैं वैसे ही गर्भ में बच्चा भी फील करता है। तो अच्छी अच्छी किताबें पढ़ें जिससे आपके मन को शांति मिले, अच्छे अच्छे सीरियल देखें, अच्छे अच्छा म्यूज़िक सुने जिससे आपको भी अच्छा फील हो, घर में भी बच्चा अच्छा फील करे। जैसे बोला जाता है ना कि पूरी प्रेगनेंसी आपको अच्छा बोलना चाहिए, अच्छा सुनना चाहिए, साथ में अच्छा ही आपको देखना चाहिए। इसके बाद क्या करना है कि अच्छा खान पान भी आपको प्रेगनेंसी में रखना चाहिए। जैसे कि खान पान से मेरा मतलब है कि आपको ज़्यादा मसालेदार खाना नहीं खाना चाहिए। मसालेदार चीज़ों से क्या होता है कि वो पोषक तत्व तो आपको नहीं मिलेंगे। हर कोई ही मना करता है कि प्रेगनेंसी में ज़्यादा मसालेदार खाने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मसालेदार खानों में किस तरीके के मसालों का यूज़ किया जा रहा है वो आपको पता नहीं है, इसीलिए घर में शुद्ध बना हुआ खाना ही आपको खाना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में आप जैसा खाती हैं वैसा ही बच्चे का विकास होता है। अगर आप प्रेगनेंसी में अच्छा खाना नहीं खाती हैं, हेल्दी फूड नहीं खाती हैं, तो बच्चा भी गर्भ में कमज़ोर रह जाता है। इसीलिए आपको प्रेगनेंसी में अच्छा शुद्ध खाना खाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स का सेवन करना चाहिए जो बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। इसके साथ ही फलों का ज़्यादा सेवन करना चाहिए, जूस पीना चाहिए, आपको पानी को अच्छी मात्रा में पीना चाहिए। इससे सीधा असर आपके बच्चे की ग्रोथ पर पड़ता है, बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी रहेगी, किसी भी तरीके की कॉम्प्लिकेशन आपको फेस नहीं करने पड़ेंगे। नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी होती है कि कभी भी आपको बालों को खुला करके नहीं सोना चाहिए। ये पुराने ज़माने से बात चली आ रही है, मुझे भी मेरे घर वालों ने बताया था। जैसे कि कई कई बार हमें क्या होता है कि कंफर्ट फील नहीं होता है सोने में, चोटी बांध के या किसी भी तरीके से बालों को बैंड करके, तो हम बालों से रबर बैंड हटा के और खुले बाल करके सोते हैं। तो ये पुराने टाइम से ही माना जाता है कि कभी भी बालों को खुला करके नहीं सोना चाहिए। तो ऐसे में आपको प्रेगनेंसी में ये चीज़ भी ध्यान देना है कि जब भी आप सो रही हैं तो हल्का सा रबर बैंड आप बांध लीजिए, नीचे की साइड बांध लीजिए, जिससे आपको उससे डिस्कम्फर्ट ना हो। तो लेकिन आपको पूरे तरीके से बालों को खुला करके नहीं सोना चाहिए। इसके बाद कभी भी जैसे कि आपने घर में बहुत से लोग ऐसे होंगे आपके जो आपको बताते होंगे, कभी भी शाम के टाइम ना तो सोना चाहिए और ना ही खाना खाना चाहिए। शाम का टाइम जब सूर्य जब छिपता है उस समय आपको ना तो खाना खाना चाहिए और ना ही आपको सोना चाहिए। ये दोनों ही चीज़ें सही नहीं मानी जाती हैं। इसके साथ ही आपको नेक्स्ट चीज़ जो ध्यान रखनी होती है कि प्रेग्नेंट महिला को कभी भी सुनसान जगह पर नहीं जाना चाहिए। जहाँ बिल्कुल सुनसान है, कोई इंसान जाता आता नहीं है, वहाँ पर किसी भी प्रेग्नेंट महिला को नहीं जाना चाहिए। इसके साथ मेरी पर्सनल एडवाइस जो है, जो मैंने अपनी पूरी दोनों प्रेगनेंसी में अपनाई हुई है, कि क्या करना चाहिए कि जब भी आप बाहर जा रही हैं, यहाँ तक कि हॉस्पिटल जा रही हैं, जितनी बार भी अपने साथ आपको एक माचिस, मैच बॉक्स जिसको बोला जाता है, वो ज़रूर रख लेना चाहिए। कुछ लोग इस चीज़ को बकवास मानते हैं, लेकिन कुछ लोग इन चीज़ों पर ट्रस्ट करते हैं। तो मेरा मानना यही होता है, अगर हम ये चीज़ें कर लेंगे तो हमारा जाता क्या है, कुछ बिगड़ने वाला तो है नहीं, ठीक है। तो जैसे आप कहीं जाती हैं, कहीं गली चौराहे कहीं भी जा रही हैं, तो अपने साथ आप एक माचिस लेकर ज़रूर चलें, अपने पर्स में डाल लीजिए। इसके साथ ही आपको क्या करना है, जो नेक्स्ट बात आपको ध्यान रखनी है, दूर की यात्रा आपको नहीं करना चाहिए, मतलब ज़्यादा दूर ट्रेवल आपको नहीं करना चाहिए। ऐसे में क्या होता है कि बहुत सी दिक्कतें बढ़ती हैं। फोर व्हीलर से कर रही हूँ या प्लेन से कर रही हूँ या ट्रेन से कर रही हूँ, ज़्यादा टाइम इस एक ही पोजीशन में बैठा बैठा जाता है, ना तो कंफर्टेबल हमें फील होता है, ना बच्चे को सही पोजीशन मिल पाती है, बच्चा ठीक तरीके से मूव नहीं कर पाता है, बच्चे को डिस्कम्फर्ट फील होता है। इसीलिए प्रेगनेंसी में आपको ज़्यादा दूर की जो ट्रेवलिंग है उसको अवॉइड करना चाहिए। इसके बाद जो आपको बात ध्यान रखनी होती है कि कभी भी प्रेग्नेंट महिला को श्राद्ध का टाइम आता है, बुज़ुर्ग लोग होते हैं जो गुजर जाते हैं, उनका श्राद्ध वगैरह जो किया जाता है, तो उनका खाना भी किसी भी प्रेग्नेंट महिला को नहीं खाना चाहिए। अगर आपके घर में है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपको कोई इनवाइट कर रहा है श्राद्ध का खाना खाने के लिए तो वो खाना आपको नहीं खाना चाहिए। इसके साथ कोई एक्सपायर हो जाता है और जो 13वीं वगैरह होती है, 11वीं होती है, उसका खाना भी आपको नहीं खाना चाहिए, वो खाना भी आपको अवॉइड करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ ऐसी बातें जो शास्त्रों में इनके प्रमाण हैं और ये चीज़ें मानी गई हैं। तो मैंने भी इन चीज़ों को फॉलो किया, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ भी ये चीज़ें शेयर कर लेती हूँ। बहुत सी ऐसी लेडीज़ होंगी जिनको ये पता होगा। तो I hope friends आपको ये वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, हेल्पफुल रहेगा। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटी है उसको भी दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, thank you so much.